दोस्तों, मेरे डेली व्लॉग से आप सबको ये पता तो चल ही गया होगा कि मुझे घर को साफ़ सुथरा रखना, ऑर्गेनाइज रखना और सजा करके रखना बहुत ज़्यादा पसंद है और इसके लिए मैं पूरी कोशिश करती हूँ कि मेरा घर अच्छे से मेंटेन रहे। लेकिन ये चीज़ें एक दिन में सब कुछ, अगर हम सोचें कि सब कुछ एक दिन में मेंटेन कर दे और फिर वो एक महीने एक हफ्ते तक ऐसा ही रहे, तो ऐसा बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है। छोटे-छोटे से स्टेप, छोटे-छोटे से प्रयास हमें डेली करने होते हैं और हमेशा कोशिश करनी चाहिए इस तरह के प्रयास करने की, इसी से हमारा घर मेंटेन रहता है। तो आज मैं शेयर कर रही हूँ आप सबके साथ में कुछ ऐसे प्रोजेक्ट Stitching रिलेटेड जो मेरे घर के लिए मैं काफ़ी दिनों से सोच रही थी बनाने की, लेकिन कुछ चीज़ें और भी चल रही थी जिसकी वजह से मैं ये नहीं कर पाई थी। फाइनली अभी टाइम निकला है तो सोचा कि चलो मैं आज इनको करती हूँ। तो क्या-क्या बना रही हूँ चलिए शेयर करती हूँ। लेकिन अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए इसी तरह के वीडियो आगे भी देखने के लिए, और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
जब हम सिलाई करते हैं तो हमारे पास काफ़ी सारे कपड़े बच जाते हैं छोटे-छोटे टुकड़ों में, उसमें जॉर्ज और शिफॉन वगैरह के कपड़े भी शामिल होते हैं। तो यहाँ पर मेरे पास एक नया दुपट्टा था जो कि जॉर्जेट मटेरियल का था, कुछ प्लेन पोर्शन था उसका और कुछ था सितारों का, तो मैं दोनों को ही इस्तेमाल करूँगी। तो इस तरह के बचे हुए टुकड़ों का प्रयोग आप कर सकते हैं इन प्रोजेक्ट्स को बनाने के लिए। तो मैंने इस तरह की देखिए दो पट्टियाँ कट की हैं, लगभग छः इंच चौड़ी पट्टी है ये और एक पट्टी छः इंच चौड़ी है, तो इस तरह की दो पट्टियाँ मैंने कट कर ली हैं। अब क्या करना है, दोनों पट्टियों को एक के ऊपर एक रख करके जोड़ लेना है। पट्टी जोड़ करके अलग रख देंगे और जो सितारों वाला कपड़ा था उससे मैंने 10 इंच का एक गोल सर्कल कट कर लिया है। एक सर्कल किया है मैंने कट प्लेन वाले कपड़े का। तो इन दोनों सर्कल को कट करने के बाद में एक प्लेन वाले कपड़े के सर्कल को तो अलग रख दिया है मैंने, और जो लंबी हमने पट्टी की थी ना उसे हमें इस तरीके से इसकी चारों तरफ फ्रिल लगाना है। फ्रिल किस तरीके से लगाना है, फ्रिल लगाना बहुत ही आसान है, मैंने आपको पहले भी कई वीडियो में बताया है अपने Stitching वाले। तो बस सीधा करके कपड़ा रखा जिस साइड हमें फ्रिल लगानी है, और ये जो छः इंच चौड़ी पट्टी थी इसको मैंने डबल फोल्ड कर लिया है। डबल फोल्ड करने के बाद में बराबर बराबर इसको फोल्ड करना है इस तरीके से। ध्यान से देखिए, बस थोड़ा थोड़ा करके मैं फोल्ड कर रही हूँ और उसके बाद में सिलाई लगाते जाना है। और ये एक बार में काफ़ी सारे फोल्ड नहीं बनाने हैं, एक एक करके फोल्ड बनाएंगे तो आराम से हो जाएगा।
ये देखिए मैंने चारों तरफ इसके ऊपर फ्रिल लगा दी है और फ्रिल लगाने के बाद में ये कुछ इस तरीके से लग रहा है। अब मैं क्या करूँगी, बैक साइड में इस फ्रिल को अंदर कर लूँगी। ये देखिए जैसे हमारा ये पहले हमने लगाई थी ना जिस तरीके से, इसी तरीके से करके मैं पूरी फ्रिल को इस तरीके से अंदर कर लूँगी। अब करने के बाद में इसके ऊपर रखूँगी वो दूसरा वाला पीस जो हमने प्लेन Fabric का कट किया था। इस Fabric को लेकर के मैं इसके चारों तरफ सिलाई लगा दूँगी, थोड़ा सा पोर्शन छोड़ दूँगी एज it is, जिससे कि जब हम इसको सीधा करें तो ये ठीक हो जाए। तो ये देखिए मैंने सिलाई लगा दी है इसके चारों तरफ और अब मैंने कर दिया है इसको सीधा। सीधा करने के बाद में ये हमारा प्रोजेक्ट कंप्लीट है, लेकिन इसको थोड़ी सी फिनिशिंग देने के लिए अभी मैं कुछ और भी करूँगी। ये जो साइड वाला रह गया है ना, जो हाँ से हमने सीधा किया था, इसको भी अंदर के साइड में फ़ोल्ड करके और फिर सीधा करके इसके चारों तरफ एक सिलाई लगा दूँगी, जिससे कि इसमें थोड़ी सी फिनिशिंग आ जाए। सिलाई बिल्कुल बारीक बारीक लगानी है किनारे किनारे, जिससे कि अच्छा भी लगे और फिनिशिंग के साथ में लगे। अब ये मैंने क्या बनाया है, ये मैंने बनाया है एक थालपोश। अब चाहें तो इसके नीचे एक और लेस लगा सकते हैं, कोई भी पॉम-पॉम वाली, घुंघरू वाली, जो भी आपको अच्छी लगे, लेकिन मैंने इसको प्लेन रखा है वो इसलिए क्योंकि ये खुद ब खुद सितारों वाला है और सिप्पी वाला काम होने की वजह से ये काफ़ी शाइन कर रहा है। मैंने इस थाली कवर या थालपोश को अपनी एक डिनर प्लेट के बराबर का बनाया है। अगर आप इसको ट्राई करते हैं तो आप इसको बड़ा भी बना सकते हैं, पूरी तरीके से आपकी अपनी चॉइस है। चाहे तो इसमें सितारे लगा सकते हैं, चाहे तो इसमें किनारी लगा सकते हैं, एंडलेस ऑप्शन है।
कुछ टाइम पहले मैं लोकल मार्केट गई थी और वहाँ से लेकर के आई थी ये फोर सीटर रनर, जिससे मुझे कुछ बनाना था प्रोजेक्ट अपने लिए, और वो क्या प्रोजेक्ट बनाना था वो तो रह गया, लेकिन आज मैं इसका रीयूज़ कर रही हूँ। और ये जो रनर है मैंने लोकल मार्केट से लिया था वन फिफ्टी रुपीज़ में, और यही सेम मैंने और भी ऑनलाइन वेबसाइट पर देखा था तो वो मुझे कॉस्टली लग रहा था। हालांकि इस तरह के ना मेरे आप अगर ऑनलाइन ऑफलाइन देखेंगे तो प्लेसमेंट वगैरह भी मिल जाएंगे सेम इसी तरह के, लेकिन वो थोड़े कॉस्टली पड़ रहे हैं। मैं तो मुझे इतना चाहिए नहीं था, इस करके मैंने ये ले लिया सिर्फ रनर। और आप देखिए ये फोर सीटर ही है, तो मैं क्या करूँगी, इसको मुझे कट करना है और कुछ बनाना है।
अपने दूसरे प्रोजेक्ट के लिए रनर में से मैंने 13 बाय 23 इंच का कपड़ा लिया है और इससे मैंने दो कपड़े लिए हैं। बाकी जो एक्स्ट्रा कपड़ा बचेगा उसको मैं कट करके अलग कर दूँगी। एक्चुअली तो मैं यहाँ पर इससे टेबल रनर बना रही हूँ और टेबल रनर ना मार्केट में मिलते नहीं हैं। बड़े टेबल रनर तो मिल जाते हैं फोर सीटर सिक्स सीटर, लेकिन बेड साइड टेबल के लिए कोई भी ऐसी चीज़ मिलती नहीं है। तो ऑप्शनल मैं इसके ऊपर जो है वो प्लेसमेंट वगैरह लगा लेती हूँ, वो इतने अच्छे नहीं लगते और मैंने अभी भी लगाया हुआ था जो कि बिल्कुल जुगाड़ लग रहा था। तो फाइनली मैंने एक रनर परचेज़ करके, ये काफ़ी टाइम पहले परचेज़ किया हुआ था, ये रखा हुआ ही था। मैंने बस इसको दोनों को इसके बराबर का लिया, कट किया और कट करने के बाद में बस खाली एक किनारा मोड़ दिया, क्योंकि एक किनारा तो इसमें फ़ोल्ड किया हुआ था। अब ये जुगाड़ लगा रखा था मैंने काफ़ी टाइम से, लेकिन हाँ अब ये मैंने रनर लगा दिया है तो ये बहुत अच्छा लग रहा है। इसके बाद अगले प्रोजेक्ट के लिए मेरा एक ये दुपट्टा पड़ा था पुराना, जो कि काफ़ी खूबसूरत सा था, तो मैं इसी का रीयूज़ कर रही हूँ इसमें। और इसके लिए मैंने पिंक कलर का दुपट्टा लिया है, उसके बाद में ली है जो पेस्टिंग ली है, पेस्टिंग बोलते हैं इसको, बुकरम भी बोलते हैं, वो ली है। और बुकरम को लेने के बाद में एक लिया है मैंने बेडशीट का पीस जो कि वेस्ट पड़ा हुआ था। तो इन तीनों पीसेस को एक के ऊपर एक रख करके मैंने आयरन की हेल्प से आयरन कर दिया। इससे ये तीनों चीज़ें आपस में स्टिक हो गई। स्टिक करने के बाद में मैंने इससे एक सर्कल कट कर लिया। सर्कल कट करने के बाद में सर्कल के चारों तरफ मैंने लगा दी सिलाई। अब ये तीनों चीज़ें आपस में एक दूसरे के साथ अटैच्ड हो गई हैं। अटैच्ड हो जाने के बाद में लगभग दो इंच की मैंने चौड़ी पट्टी ली है और इस पट्टी को इसके चारों तरफ मैं ऐसे करके किनारे किनारे सिलाई लगा दूंगी। जो एक्स्ट्रा पट्टी बची उसको मैंने कट कर दिया है। अब मैंने क्या किया, इसको उल्टा किया और इसके चारों तरफ छोटे छोटे से कट्स लगा दिए हैं, जिससे कि हमें पाइपिंग लगाने में आसानी रहे। मैं इससे रोटी कवर बिल्कुल भी नहीं बना रही हूँ, कुछ और बना रही हूँ। तो इस तरीके से देखिए चारों तरफ कप कट लगाने के बाद में मैं इस सर्कल के चारों तरफ इस तरीके से पाइपिंग को फोल्ड कर दूंगी और ये बन कर के तैयार हो गया मेरा एक सर्कल, जिसके मैंने चारों तरफ कट करके पाइपिंग लगाई है। आप इस तरीके से चाहें तो कोई भी रोटी रुमाल बना सकते हैं। अब मैंने इसको इस तरीके से चार तरह से फोल्ड किया। अब चार तरह से और फोल्ड कर देंगे, टोटल आठ कोने हमारे बन करके तैयार हो जाएंगे। अब इन आठ कोनों पर इस तरीके से हमें मार्किंग करनी है। ऊपर के साइड में हमें करनी है लगभग आधा आधा इंच छोड़ करके, और नीचे के साइड में भी करनी है हमें। और इसके बाद में इस तरीके से हमें थोड़ी थोड़ी सी सिलाई लगाते जाना है यहाँ पर।
ऊपर से लेकर के नीचे तक आठ जगह मैंने इस तरीके से सिलाई की है और सिलाई करने के बाद में मेरी एक ये Fabric बास्केट बन करके तैयार हो गई है। इन सिलाई में मैंने आधा आधा इंच का गैप दिया है, आपको पहले भी बताया। अब इसको दोनों तरह से यूज़ कर सकते हैं, पिंक साइड से भी और ग्रीन साइड से भी। अब इसके अंदर हम क्या रख सकते हैं और ये किस पर्पज़ से बनाई है मैंने, इसके अंदर आप बाथरूम की कोई भी छोटी मोटी निकनाक रख सकते हैं, अगर आप Stitching वगैरह करते हैं उसका सामान रख सकते हैं, बच्चों का स्टेशनरी वगैरह रख सकते हैं, वेजिटेबल वगैरह रख सकते हैं, अनियन रख सकते हैं, जैसे गार्लिक हो गया, पटैटो हो गए, छोटी छोटी सी चीज़ें इस तरीके से करके हम अपने फ्रिज में रख सकते हैं, किचन में रख सकते हैं, बाथरूम में रख सकते हैं। मल्टीपल यूज़ की एक छोटी सी सिंपल सी आसान सी बास्केट मैंने आप सबके साथ में शेयर की। तो एक और प्रोजेक्ट देख लेते हैं आज का। ये मेरे रनर में से बारह बाय तेरह का एक थोड़ा सा Fabric बच गया था, तो इस Fabric का भी रीयूज़ कर ही लेती हूँ। उसके लिए मैंने क्या किया, इस Fabric को बराबर फोल्ड करके पहले तो मैं लगाऊंगी एक कट और ऊपर के साइड में लगानी है मुझे ज़िप। आप चाहें अगर आप ज़िप लगाना जानते हैं तो आप इस तरीके से भी लगा सकते हैं बिना कट किए, लेकिन मुझे कट करके ज़िप लगाने में ज़्यादा इजी रहता है। ज़िप को मतलब ऊपर के साइड में रखना है और जो सिलने वाला पोर्शन है वो अंदर के साइड में रखना है। और इस तरीके से करके हमें एक साइड में तो मैंने लगा दी है, अब इस तरीके से करके दूसरे साइड में भी ज़िप लगा देनी है। तो बहुत ही सिंपल और आसान सा तरीका है, मैं बहुत बार बता चुकी हूँ आप सबके साथ में ज़िप लगाने का तरीका। तो ज़िप लगाने के बाद में एक्स्ट्रा ज़िप जो है उसको मैं कट कर दूँगी, लेकिन कट करने से पहले ये कपड़ा कट करूँगी क्योंकि इसकी लेंथ ज़्यादा है। जितना मुझे चाहिए था उतना मैंने रख लिया और बाकी को मैंने कट कर दिया। इसके तीन तरफ अभी बाकी सिलाई लगानी है, सिंपल सी सीधी सिलाई लगानी है तीनों साइड में। और सिलाई लगाने के बाद में ये कुछ इस तरीके से लग रहा है। अब इसको कर लेंगे हम सीधा। ये एक पाउच बनाया है, लेकिन कैसा पाउच है वो तो अभी दिखाऊंगी। तो सीधा करने के बाद में मैं इसके चारों तरफ लगा रही हूँ एक डोरी या चेन। तो चेन लगाने के बाद में कंप्लीट हो गया मेरा डीआईवाई या प्रोजेक्ट। और ये बनाया है मैंने एक मोबाइल पाउच। मैंने बना करके ही रखा था, अन्वेषा ने देखा, अन्वेषा को बड़ा पसंद आया और उसने तुरंत हैंग करके देखा। अब जैसे हम वॉक वगैरह करने जाते हैं ना, तो इस तरीके से मोबाइल को हाथ में रख ले लेके जाने की बजाय पाउच में करके लेके जाएंगे ना, तो बिल्कुल टेंशन फ्री भी रहेंगे और हमारे साथ भी रहेगा हमारा मोबाइल।
तो ये बन करके तैयार हो गया मेरा मोबाइल पाउच। और इसमें मैंने जो लगानी थी ना डोरी, वो मैंने रख करके भूल गई और वो मुझे मिल नहीं रही, तो मैंने ये वाली लगा दी है। और इससे ना थोड़ा सा ट्रेडिशनल टाइप का हो गया है, इसमें मोबाइल डाल करके। और हम जैसे वॉक पे जाते हैं, कहीं पे भी जा रहे हैं, तो सूट वगैरह के ऊपर बहुत अच्छा लगेगा। कोई भी एथनिक ड्रेसेस वगैरह हैं तो उसके ऊपर ये मोबाइल पाउच हम पहन करके जा सकते हैं, अच्छा लगेगा। मुझे तो बहुत अच्छा लग रहा है। आज के डी I wise में से कौन सा वाला डी I Y सबसे ज़्यादा पसंद आया वो मुझे कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। और अगर ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। Thank you so much for watching. मैं मिलूंगी आपसे जल्दी ही एक नए और इंटरेस्टिंग वीडियो में। तब तक के लिए बी हैप्पी, बी एक्टिव, अपना ख्याल रखिए और मस्त रहिए। Bye bye.